नमस्कार नियोस फॉर्णी इश्रुन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हुरचा श्रमा बिहार की सियासत बिहारवधान सभा चुनाफ से पहले बदली बदली नजर आ रही हमने हर दोर देखा पर निशाना साधा जाता था उसके बाद ट्वीटर के माध्यम से ट्वीटर वार चुड़ता था एक दूसरे पर जब भी कोई तंज कसना होता था तो कोई भी ट्वीट कर देता है उसके बाद पोस्टर वार भी हमने देखा जगा जगो पर पार्टी के तरफ से पोस्टर जाता था लेकिन इसे बीच अब बिहार में लेटर पॉलिटिक्स भी हो रहा है चिठी के माध्यम से एक तरफ बात बन रहा है तो दूसरी तरफ बिगड भी रहा है हम ऐसा क्यों कह रहे हैं ये बताने की कोशिस करते हैं लेकिन उससे पहले समझ ये क्योंकि राज़त की पूरा नहीं किया साफ तोर पर रगवन्स प्रसाद सिंग ने अपनी तीन मांगों का जिक्र किया और नितीश कुमार को अपने हाथों से लेटर लिखा शब्दों का जिक्र करते हुए उन्होंने अपनी तीन मांगों को नितीश कुमार के समक्ष रखी है और ये कहा है कि जल से जल पूरा किय इस लेटर में रगवन्स प्रसाद सिंग ने कौन सी तीन मांगों का जिक्र किया है वो आपको बताते हैं Facebook पर पोश्ट किए अपने पत्र के माध्यम से रगवन्स प्रसाद सिंग ने मुख्य मंत्रु नितिश कुमार से उन तिन मांगों को पूरा करने का अग्रह किया जिसे वो पूरा नहीं कर पाए इनमें पहला गरतंत्र भूमी वैशाली में जंडो तोलन करने और भगवान बुद्ध के भिख्षा पात्रों को काबूल से मंगवाने की मांग के साथ ही मनरेगा कानून में आम आदमी को जमीन में काम करने का संशोधन अध्यादिश लाने की म में भरती हैं वहीं से उन्होंने पत्र अपने लेटर पैड पर लिखा और इसे फेस्बुक पर पोस्ट किया मुख्यमंत्री निदीश कुमार के नाम लिखे अपने पत्र में उन्होंने मनरेगा कानून में सरकारी और SCST की जमीन में प्रबंध का विस्तार करते हुए उस ख सियम निदीश कुमार से दूसरी मांग में उन्होंने वैशाली को जनतंत्र के जननी और प्रथम गरतंत्र कहते हुए आग्रा किया कि 15 अगस्त को मुख्यमंत्री पटना में और 26 जनवरी को वैशाली में राश्ट ध्वच फैराने का निर्णय कर इतिहास की रचना करे उन् तीसरी मांग में रगवन्ष प्रसाद सिंग ने भगवान बुद्ध के पवत्र विक्षा पात्र को अफगानिस्तान से वैशाली लाने की अपील की उनका कहना है कि भगवान बुद्ध अंतिम वर्षावास में वैशाली छोड़ने के समय अपना विक्षा पात्र समारक की रूप में वैशाली वालों को दिया था आपको पता दे कि रगवन्ष प्रसाद सिंग ने इस मुद्धे को लोग सभा में भी उठाया था साथी बिहार के मुख्य मंत्री सिचाई मंत्री और प्रधान सचेव को पत्र लिखकर तीन कार्यों को पूरा कराने की मांग उन्हों तो रगवन्ष प्रसाद सिंग ने तीन मांगों का जिक्र करते हुए एक लेटर से अमनितिश कुमार को लिखा है और अपने हातों से उन्होंने चिठी में ये तीन मांगे रखी हुई है और इसको उन्होंने एम्ज से ही लिखा है आपको पता दे कि इससे पहले एमोशनल लेटर लिखी जिसमें उन्होंने हग जताती हुए कहा कि तुम समझ जाओ कि तुम कहीं नहीं जा रहे हुए तो जिस तरीके से लालु प्रसाद यादव ने लेटर में शब्दों का चैन क्या है उससे ये सपश्चोड़ा है कि लालु प्रसाद यादव बेहत नमस्कार